विवानी के सुई गाव में राश्टुपती रामनाथ कोविन सीम ने किया महा महीम का जोडाल स्वागत राश्टुपती ने सुई गाव में किया विकास कार्यो का उद्ध घाटन विवानी के सुई गाव में सीम का संबोधन कहा किसी भी गाव के में राश्टपती का अनवेकास को देता है जगती सीम ने मुक्के बाजी और अत्लेटिक सकादमी बनाने की गोजना गुरुग्राम में होगी जिला कश्ण निवार और समीती की बैठक सीय मनोहर लाल करेंगे बैठक की अध्यक्षता बैठक में रखी जाएंगी कुल उन्निस शिकायते प्रदेश में स्कूल खोलने को लेकर बोले सिक्षा मंतरी कवनपाल गुर्जर एक दिसम्बर से पूरी ताकत के साथ खोलेंगे स्कूल एक जन्वेजरी से शुरू होगा मिड़े में परिदबाद के सेक्टर चे में भूपेंदर स्टील में फटा एलपीजी सिलेंडर हदसे में एक मजदूर की मौचार गायल कंपनी पर लपरवाही का लगार पानिपत के सैनी कॉलोनी फैक्टरी में लगी भी चड़ाग आग से लाखों का माल जल कर राख आग बुजाने में जुटी फायर ब्रिगेंड नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का हर खबर हर याना में मैं आपके साथ असमिता दुपे चलिए खबरों की शिर्वात करते हैं जहां कबर पाल गुर्जन ने बड़ा बयान दिया है और उन्होंने एक दिसंबर से स्कूल खुलने की बात कही है और इसी के चलते हमारे हर खबर हर याना के समबाददाता ने कबरपाल गुर्जर से बात की है सिक्षा मंतरी कबरपाल गुर्जर से क्या बात चीत हुई है हमारे समभाद दाता की आई आपको सुनाते हैं नहीं ऐसा कोई प्रभाव नहीं है एंसी आर में जो जिल्या है बिल्कुल जो दिली से सठते वे जिल्या है चाहे इसमें फ्रीदाबाद है गुडगामा है जद्धर है रहो तक है तो निश्ची तोर से वहाँ पॉलिशन का असर है और उसको ही देखते हैं चार जिल्लों में निखने लिया कि स्कूलों को बंद करें बाकी पूरे रियने में उसका कोई असर इस प्रकार से नहीं है और बैसे भी हमने स्कूल खोल लिखे दे पहले से पहले से पहले स्कूल नहीं खुल ले हैं और वो 50% क्पेस्टी के साथ खोल लगए थे 50% ही टाइम था और 50% ही बच पहले हैं उनका क्या कोई संशे बने रहेगा उन पर किया फिर जो सुप्रीम कोट से जो आदेश आएंगे उसके बाद मिरने बतला जाए नहीं देखिए अभी इस प्रकार से पॉलेशन है उसके दिरिष्टिगत दिली में तो सारे स्कूल बंद करदी तो हमारे भी चार जि का कहना है कि कोरोना के बाद से लेकर अब तक जो है सारी व्यवस्थाएं जो है वह सुचालू रूप से खोल दी गई है करमानों सार लेकिन उनका भी रोजगार है उनके भी बच्चे हैं उनको भी पालन पूशन की ज़रत है तो उनका अभी तक जो है मिड़े मिल वरकर के पान दी रिए कोई निड़ने नहीं लिए उसके लिए क्या सरकार ठेंक ने वारे में किया सोच रहें एखिया अभी दैस में बहुत से स्टेक्ट ताहसे हैं जो स्कूल खोलनी लग रहे हैं हमने सबसे पहले स्कूल खोले और पहली बार रिगार बें तक СКूल हमने खोल दी और अभी जो बोदन की विस्था है वो हमने कहा है कि अभी बच्चे हैं वो जो लंच है घर से लेकर आएगे लेकिन एक जनवरे से मिड़े में ले शुरू करने वड़े हैं तो जल्दी एक जनवरे से शुरू कर देंगे अभी जो है जो है आएटी में अभी नीट का देल टाया है तो उसमें भी चोबिस बच्चे जो हैं हमारे पास हुए है और साथ बच्चे मारे टॉप प्रेंट चोबिस में से जिनका एडिमिसन जो है वो एमस में होगा अरबाकी का एमभी बिस में जो हमारे कॉलिजन में अडिमिसन होगा प्रतिपक्ष भूपेंदर सिंग हुड़ा ने आरूप लगाए है कि जिस तरीके से सरकार जो पॉलिसिज लेकर आ रही है उसमें युनिवस्टी के अटॉनमी को खतम करने का प्रयास किया जा रहा है सारी पावर जो है वो सरकार अपने हाथ में लेनी के प्रयास कर रही है उसके बारे में क्या कहीं नहीं इस प्रकार का कोई प्रयास नहीं है और जो हरियाना एजुकेस्टन कॉंसिल है उसके ने भी बैठक वीशी के साथ किये आदें और फॉर का लेगी लेकिन उसके बाद दो मेंबर चिएटीकट का विशी है वह इसका चेर्में से होगा उसके बारे में बताएं के युट बारे में बतायाया लगातार जो है विपक्ष भी आरोप लगा रहा है और यह देखा भी जा रहा है कि बहुत से स्कूलों में यहूं कहें कि majority of the schools जो है वहाँ पे जो positions हैं वो वेकेंट है उसको लेकर क्या कुछ सरकार जो है कोई भरती निकालने जा रहे हैं उसके बारे में बता हैं यह कि हमने HPSC को भी और HSSC को भी दोनों को लिख दिया और की काफी संख्या मने लिखके उनको दे दी है मेरे पास एक जैक तो नहीं है इस ताइम लेकिन वो मने लिखके दे दी और जल्दी मैं समझता हूं इस पर कारवे की जाएगी और इसमें काफी कुछ जो था क्रोना की क्योंकि स्कूल भी बन रहे उसकी वज़े से भी एक समस्चाई आने वले टाइम में जल्दी हम जो एक कमी है इसको दूर करने का पूरा प्रियास करें अगर प्रावेट स्कूलों की बात की जाए तो प्रावेट स्कूलों का कहना है कि जिस तरीके से करोना के दौरान जो है सरकार ने जो जो दिशा निर्देश जी थे हमें पारिद किये थे हमने उनका पूरी तरीके से मानना किया लेकिन अब जो हालात बने हुए हैं 134 ए के प्रावेट स्कूलों में पढ़ रहे हैं उनकी बीते पांच वर्चों की फीस जो है वो सरकार में रबी तक उनको पे नहीं करी है तो ऐसे हालातों मे pרावेट स्कूलों का जो एक तरही के से जो कारिया प्रनाली है उस पे काफी है अध़ा फरق पढग लेगे इसके लिए ह पिछली समय में करोना की वज़े से जो सुरुज कुंड में ला है वो बंद रहा है लेकिन अब स्थिती पूरी त्रीके से समन्ने है तो इसलिए स्रकार ने फैंसला लिया गे चार फरविशी लेके भी सुरुज कुंड में लेका युद इन किया जाएगा और जिस परकार से प कुस्मी रहे और भार से जो देश है उन में से हमारा यू के जो है हमारा मुक्ते पार्टर है दिशा निर्देश खास तोर पर करोना के मद्दे नजर दिशा निर्देशों की खास अब एरपोर्ट से आएंगे यहां पे आना है बहुत बबल क्या कुछ ऐसी तैयारियां की जिस तरीके से एर बबल की बात हो रही है दूसरे कंट्री से अगर कोई यहां पे आता है तो एर बबल भी बहुत सारे दिशा निर्देश होते हैं करोना के अंतर गताने वाले क्या उन्हें भी उन दिशा निर्देशों की पालना करनी होगी या फिर जिस तरीके से आपने कि वो जैसे आ रहे हैं उसी तरीके से आते रहेंगा दिसा ने देश की पालना तो खेर सभी को करनी पड़ेगी में लेकिवाज़ इसमें कोई छूट तो नहीं है तो लेकिन उस्मावी काया तो सभी जहां भी जाते हैं सब लोग उनका पालन करी रहें तो कोई समस्चा नहीं ह कि आगामी एक दिसंबर से स्कूल खुलने जा रहे हैं और नए वर्ष से यानि कि एक जनवरी से मिड़े मिल वर्कर्स भी वापिस एक बार काम पर लोटेगी तेगी और बढ़ते हैं जहां राजी के बाहर के कॉलेजों में पढ़कर पॉर्मिसी की डिगरी लाने वाले शात्रों और हर्याना कैमिस्स एसोसियेशन के पतादी कारियों ने हर्याना पॉर्मिसी काउंसिल की कारिप्रणली पर सवाल उठाए हैं का कहना है कि काउंसिल की ओर से पिछले दो साल से राजी के बाहर से पढ़कर आने वाले करीब पांच हजार शात्रों की रेजिस्ट्रेशन नहीं किये गए हैं इसके साथ ही रिनीवल और अन्य काउंसिल के कामों में लगतार धिलाई भी परती ज़ा रही है तो है इस मामले में फार्मेसी कॉंसिल के पदाधी कारियों से भी कई बार मिले यूनिवस्टी फरजी है तो सरकार उसको बंद क्यों नहीं कराती यूनिवस्टी आज भी चलाए इस मामले में फार्मेसी का नाम है और मैं 2020 में पास आउट हुआ था मैंने 28 जुलाई 2020 में फार्मेसी काउंसिल में अपलाई किया था अपने फार्मेसीस ट्रैक्सेशन के लिए जबकि मेरी फाल भी जमानी करी गई उस ताइम पर ना मेरी वैरिफिकेशन वैरिफिकेशन इन्वस्टी के दौरा करने के बावजूद मेरी वह और पो नहीं करी गई और नहीं मेरे को जवाब दिया गया कि कब तक मेरी फार्मेसी काउंसिल लगातार पिछले काफी समय से विवादों में है यहाँ पर फार्मेसी काउंसिल उन्हें रेजिस्टेशन नहीं दे रही इस बारे में हाला कि फार्मेसी काउंसिल के जो पदादीकारी हैं उन्हें से हमारी बात नहीं हो पई लेकिन हरियाना केमिस्ट और ड्रगिस्ट एसोशेशन के और ओडिटर हमारे साथ मौजूद है राके हम उनसे जानते हैं कि क्या कारण है क्यों नहीं एसोशेशन काम कर रही है क्यों नहीं फार्मेसी के रेजिस्टे और उसका क्या नुकसान सीधे तोर पर हो रहा है जी रागे जी ऐसा है जनाब कि हम जो है इस मामले में फार्मेसि कौनसिल के पदादी कारियों से भी कई बार मिले हैं सीम साथ तक भी हमारी कंपलैन गई है हैल्फ मिनिस्टर जी को भी हमने कंपलैन दिये है लेकिन कोई कारवाई इस बावत हो नहीं रही है पहली चीज तो यह है कि वहाँ अपने इसाब से फार्मेसी कॉंसिल को चला रहे हैं किसी को कह देते जी आपकी 12 फरजी है किसी को कह देते जी आपकी डिगरी फरजी है अभी ये बच्चा एक मेरे सामने ही खड़ा हुआ है इसको बोल दिया है कि ये आपकी युनिवस्टी फरजी है जब युनिवस्टी फरजी है तो सरकार उसको बंद क्यों नहीं कराती युनिवस्टी आज भी चल रही है और वही कुरुक्षेत की नगर परिशत थाने सर कार्याले में नगर परिशत कारिकारी अधिकारी बलबीर रोहिला और सचिव केल बिठला की मौझूद की में मीट की दुकाने बंद करवाने को लेकर एक मीटिंग की गई है और आपको बता दें कि इस मौके पर मीट दुकानदारों को सचेद करते हुए कहा गया कि कई बार मौकिक रूप से कहने के बावजूद आप मीट के दुकाने बंद नहीं कर रहे हैं इसके अलावा नगर परिशत की तरफ से मौके पर भी जाकर कई बार दुकाने बंद करवाई गई है केल बटला ने दुकानदारों को साफ कहा है कि यदि दुकानदार मीट की दुकाने बंद नहीं करेंगे तो नगर परिशत प्रशासन द्वारा पुलस बल की सहायता किसे दुकानों को बंद करने के साथ साथ दुकानों को सील भी करने जैसी कारवाई की जाएगी जोड़र जिए और जोड़र जोगी तिए दर्वने नगरी कुर्खेतर तिर्थों की संगम सली कुर्खेतर ऐसे में यहां पर बिल्कुल ड्राई एरिया है यहांपर मास के ओपर विक्रिपर परतिबंद है प्रतु पिछले कुछ समय से यहां पर मास्की बिक्री की सुचना आ रही थी तो ऐसे हैं प्रशासन तोर पर कड़े प्रबंद किये गए हैं नगरपरशन द्वरा एक बैठकर जहां पर टीमें गठित की गई हैं वहीं पर दिशान देश भी जारी किये गए हैं कि कुर्शेतर में किसी प्रकार की मास्की बिक्री नहीं होगी हर खबर हर्याना के लिए कुर्शेतर से विरौत होंगा अकिकल उनकी मीटिंग लेगी और उनको समझा दिया अगर हमें कुली मिली तो उनकी दुकान चील कर दिया लोगों को जाग रुख भी किया जा रहा है और अभी और सक्ति परती जाएगी जो लोग भी यहां पर कोरोना गाइडलाइन का पालंग नहीं कर रहे हैं वो अपने आप से धोका करें क्या कि क्रोना एक ऐसा वाइरस है जिसने बहुत जड़ाद्स पुर्वेड में डैमेज किया भाग ज़ाद्स तो अगर को जाई-लाइन प्लेन कर questa हम सर्क्षित रह सकते हैं हमारा समाऑ सुरक्षित रह सकता हमारा देश उनको चरण परिदाबाद से हैं जहां रियान पब्लिक स्कूल के अध्यापको को लंबे वक्त से सेर्वरी नहीं मिल रही है अध्यापको का आरोप है कि उन्हें रोज कहा जाता है कि सेर्वरी की मुद्धे पर चर्चा होगी लेकिन ऐसा होता नहीं है अध्यापको को पिछले तीन महीने से सेर्वरी नहीं मिली है पिछले नौ दिनों से पेंडाउन स्ट्रैक पर थे हमने हमारी कुछ मांगे थी जो 2016 से हम इनके पास लिखित में देते आ रहे थे पर मांगे ये हैं कि हमारा सेवन्थ पे कमिशन हमारी अपग्रेडेशन नहीं दो हजार सोला से हमें डिये नहीं दिये जा रहे हमारे दो साल से इंक्रिमेंट्स रुके हुए अब फिर illegally हमारी EL को छेडा जा रहा था तो फिर हम बहुत देर से लिखित में इनको देते आ रहे थे पर वहां से कोई जवाब नहीं आ रहे है तादे की फरीदाबाद से ख़बर है जहां पर रियान पबलिक स्कूल के अध्यापक परिशान है क्योंकि उन्हें लंबे समय से उनका वेता नहीं मिल रहा है बैसे में सेलरी ना मिलने को लेकर अध्यापकी की परिशानी साथ तोर पर नजर आ रही है जिसके बाद आपको बता दे कि इस मद्दों पर उनका कहना है कि सेलरी के मुद्द पर चटचा होने की बात हर रोज कही जाती है लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है ऐसे में तीन महीने से उन्हे सेलरी नहीं मिली है अब इस तीन महीने से सेलरी ना मिलने के चलते अध्यापक जिस गदर परशान है उसके बाद उनका कुछ साथ तोर पर फूरता हुआ दिखाई दे रहा है तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से अध्यापक अपर परिशान होकर बाहर आ गये हैं रियान पबलिक स्कूल का ये पूरा मामला है जहां पर रियान पबलिक स्कूल के द्वारा अध्यापकों को सेलरी नहीं दी जा रही है और इस वजह से अप अध्यापक परिशान हो चुके हैं और उन्हों का कहना है कि जब हर बार सेलरी की बात कही जाती है पर उसमें कहा ज जाता है कि इस मुद्ब पर चर्चा होगी लेकिन होती नहीं है और इसी के साथ खबरों में मेरे साथ फिलहाल इतना ही मुझे दीजे इजाज़त देखते रहे हर खबर हर्याना नमस्कार